हाई फ्रेंज, वेलकम तुमाइ यूटुब चैनल, दर रियल टेक तो दोस्तो आपके फोन में MX प्लेयर जरूर होगा क्योंकि आज जितने भी स्मार्टफोन यूजर है उनमें से लगबग 80% लोगों के फोन में MX प्लेयर होता है तो इसलिए दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो के अंदर MX प्लेयर से रिलेटेड कुछ ऐसे इंपोर्टेंट टिक्स या फिर कहलो MX प्लेयर के कुछ ऐसे हीडिन फीचर्स के बारे में बताने वाले हैं जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है और उसे भी ज्यादा ये आपके लिए यूजफुल होगा तो इसलिए दोस्तो आप सभी से मेरा एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इस वीडियो में मैं MS प्लेयर के जितने भी फीचर्स के बारे में बताऊंगा उनमें से आपको कोई भी ऐसा नहीं लएगा कि जो आपके लिए बेकार है वो सारे के सारे यूजफुल है तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन मेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जितने ही मेरी आने वाली आगे वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए तो चलिए दोस्तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं इस वीडियो के MS Player के Hidden Features No.1 के बारे में तो दोस्तो कभी-कभी हमारे साथ क्या होता है कि जब कभी हम अपने MS Player में कोई भी वीडियो देख रहे होते हैं तो वीडियो देखने के दोरान ही हमें उस फोन में कोई भी urgent काम पर जाता है और वो काम वहाँ पर उसी समय करने के लिए जरूरी होता है तो वैसे कंडिशन में हमारे साथ वहाँ पर क्या होता है कि हम उस वीडियो को कट करना होता है उस वीडियो को रोकना होता है तो वैसे condition में दोस्तो ये trick आपको बहुत काम आने वाला है क्योंकि जब आप अपने MS Player में इस hidden feature को enable कर लोगे तो आप कोई भी वीडियो अपने MS Player में देख रहे हो और वहाँ पे आपको कोई urgent काम भी आ जाता है तो आप वो दोनों काम एक साथ कर सकते हो काफी आसानी से एक तरफ आपका वीडियो पे ले होगा और दूसरी तरफ आप अपना मुबाइल में काम कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आप भी चाहते हैं अपने MS Player में इस setting को on करना तो आपको simply चले जाना है अपने MS Player के अंदर MS Player में जाने के बाद आपको यहाँ पे simply left side उपर corner में 3 line दखाई दे रहा होगा तो आपको उस पे click करना है उस पे click करने के बाद यहाँ से आपको एक option दिख रहा होगा local play setting का तो आपको वो वाले option पे click करना है उस पे click करने के बाद यहाँ से आपको जो second वाला option मिलता है player का तो आपको player वाले option पे click करना है उसके बाद मियाँ से scroll करके आपको चले जाना है नीचे की अपको simply यह वाले option पे click कर देना है तो अब क्या होगा कि 아गर आप MS Player में कोई भी video देखे होगे तो अगर आप उस video को देखने के दोरान आप उसे कट भी कर देते हो तो वो video आपको screen पे चलता हुआ दिखाई देगा और उसके बाद आप अपने mobile में कोई दूसरा काम भी आसानी से कर सकते हो जैसा कि मैं अपने अभी video में देख पा रहा हूं हमारे स्क्रीन पे एक वीडियो MX Player में जो मैंने प्ले किया था वो अभी चल भी रहा है और हम अपने मुबाइल में कोई दूसरा काम भी कर सकते हैं तो जैसा कि आप अभी देख भी रहे होंगे कि मेरे मुबाइल में MX Player का एक वीडियो चल रहा है और दूसरी जगा मैं अपने मुबाइल में वाट्सेप चला रहा हूँ तो इस तरह दोस्तो आप अपने मुबाइल में कोई दूसरा काम भी कर सकते हैं तो इस तरह दोस्तो इस फीचर को इनेबल करके आप अपने मुबाइल में दो काम को एक साथ कर सकते हो काफी असानी से तो चलिए दोस्तो अब हम चलते हैं इस वीडियो में आगे की और और अब मैं आपको बताता हूँ MX Player के Hidden Features No.2 के बारे में तो दोस्तो ये MX Player का दूसरा Hidden Features भी काफी यूजफुल है क्योंकि कभी-कभी हमारे साथ क्या होता है कि हमारे फोन में कोई भी ऐसा वीडियो होता है जो MX Player में सपोर्ट नहीं करता है जिसकी वज़र से वो MX Player में नहीं चल पाता है और जब हम अपने मुबाइल में उस वीडियो को प्ले करते हैं तो हमारे डिस्पले पे दिखाता है Can't Play This Video या सिर्थ इस वीडियो इस एरर ऐसे पर करके वहाँ पे हमें देखनों के विलता है तो दोस्तो वैसे कंडिशन में ये फीचर आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा क्योंकि जब आप अपने MS Player में इस फीचर को इनेबल कर लेंगे कि जब आप अपने MS Player में कोई भी वीडियो को चलाओगे तो जो वीडियो वहाँ पे चलने के लाइक नहीं होगा जो वीडियो MS Player में सपोर्ट नहीं करेगा वो वीडियो MS Player में सोगा ही नहीं और उसके बदले में डायरेक कोई दूसरा वीडियो प्ले हो जाएगा तो चलिए दूस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आप इस फीचर को अपने MS Player में कैसे इनेबल कर सकते हो तो इसके दिए simply आपको चले जाना है MS Player के अंदर तो MS Player में जाने के बाद फिर से आपको left side उपर corner में 3 line दे रहा होगा आपको उस पे क्लिक करना है उसके बाद दबारा से आपको चले जाना है local players setting में तो उसके बाद में आपको second वाला जो अफिन मिलता है player का फिर से आपको player वाले option पे क्लिक करना है उसके बाद में आपको scroll करके थोरा सा नीचे जाना है और यहाँ पे आपको एक option मिल जाएगा suppress error message का तो simply आपको यह वाले option पे क्लिक कर देना है तो यह जो feature है आपके MS player में enable हो गया तो दोस्तो इस features को भी आपको हमेशा अपने MS player में on रखना चाहिए तो चलिए दोस्तो अब हम आपको बताते हैं MS player के तीसरे hidden features के बारे में तो दोस्तो आज हमारे phone में बहुत सारे ऐसे personal video होते हैं personal कहने का मेरा क्या मतलब है यह आप लोग अच्छी तरह से समझ रहे होंगे कियोंकि आज हर किसी के mobile में personal video जरूर होता है तो दोस्तो वैसे condition में उस video को छिपाने के लिए आप अपने mobile में अलग से app लोग download करते हो इसे hide करते हो बहुत तरह के से अजिस्टिंग्स आप अपने phone में on करते हो तो दोस्तो अगर आप उस personal video को अपने mobile में hide करना चाहते हो और आप नहीं चाहते हो कोई अलग से applo's डावनोड करे आप के उस video को आपके अलावा कोई दूसरा ना देख सके तो आपको ये features काफी काम आने वाली है क्योंकि आपको MS Player में एक ऐसा features देखने को मिलता है जिससे आप अपने सारे personal video को उसमें hide कर सकते हो उसमें password भी set कर सकते हो और उस video को आपके अलावा कोई भी दूसरा नहीं देख पाएगा तो इसलिए दोस्तों अगर आप भी चाहते हो इस features का फायदा उठाना तो आपको simply चले जाना है अपने MS Player के अंदर MS Player में जाने के बाद यहाँ पे आपको फिर से चले जाना है 3 line वाले option में उसमें जाने के बाद आपको यहाँ पे एक option देख जाएगा private folder का तो आपको private folder वाले option पे क्लिक करना है उस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको four digit का कोई pin डाल देना है और ध्यान रखना कि यही आपका password होगा for example मैं यहाँ पे कोई भी एक pin ले ले लेता हूँ four digit का उसके बाद मैं यहाँ से आपको simply continue पे क्लिक करना है continue पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपना कोई भी एक email ID डाल देना है for example मैं यहाँ पे email ID डाल दिया एक कोर्णर में दिख रहा होगा पलस का आइकन तो आपको उस पे क्लिक करना है उस पे क्लिक करने के बाद यहां से आपको उस वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप हाइड करना चाहते हो तो यहां पर मैं उस वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद आपको यहां पे एक औ कि जाने के बाद यहां पर आप को फोन में को ном wrench करना स्के प्रॉट करेंसे अगर आपके फ़िएो सता हूं आप को फिर इंहेंड का तो इसके लिए simply आपको उस वीडियो के three line पे क्लिक करना है उसके बाद में यहां पे आपको एक option दिख जाता है unlock का तो आपको simply unlock वाले option पे क्लिक करना है और यहां से आपको unlock पे क्लिक कर देना है तो वीडियो आपको फिर से MS player में देखने को मिल जाएगा तो इस तरह से दोस्तों आप अपने MS player में कोई भी personal वीडियो को रख सकते हो और उसमें password सेट कर सकते हो जिर इससे आपके इलावा वो वीडियो कोई दूसरा नहीं देख पाएगा तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं MS player के next important hidden features के बारे में जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी तो दोस्तों अगर आप कोई भी वीडियो online देखना चाहते हो या फिर कोई भी music आप online सुनना चाहते हो तो वो वीडियो वो music आपको सारे के सारे MS player पे असानी से देखने को मिल जाएंगे और वो music को आप असानी से mx player पे सुन सकते हैं चाहे हो जितना नया हो यतना पुराना हो आपको बहुत तरग के टेगरी वाज वाज वीडियो वहाँ पे देखने को मिल जाएगा के टेगरी वाज वाज वहाँ पे आपको music सुनने को मिल जाएगा तो दोस्तो अगर आप कोई भी show देखना चाहते हो कोई भी live TV देखना चाहते हो या फिर कोई भी ऐसे entertainment के channel है वो भी आप mx player पे आसानी से देख सकते हो अगर हम simply कहें तो आपको जितना भी channel डिश टिवी पे देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो अगर आप भी चाहते हो वो सभी दी टिवी चैनल का मज़ा mx player पे लेना तो अब हम चलते हैं simple mx player पे और अब मैं आपको बताता हूं कि आप वो सभी दी टिवी चैनल का मज़ा mx player पे आप कैसे ले सकते हो mx player में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में بहुत सारे aikon देख लेकों मिल रहा है तो यहाँ पे आप music में जाके कोई भी music को सुन सकते हो तो music में जाएंगे तो आपको और लड़ी बहुत सारे music देखने को मिल जाएंगे लेकिन अगर आपको वो music सर्च करके सुनना है तो आप यहां से उस music का नाम सर्च कर सकते हो और उस music को यहां से असानी से सुन सकते हो उसके बाद में अगर आपको यहां पे कोई video देखना है तो यहां पे आपको सबसे नीचे option मिल जाता है video का तो आप वीडियो पर किलिक करके यहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियो देखने को मिल जाएंगे इसके बाद में अगर दोस्तो यहाँ पर सर्च वाले ओफ्सन पर किलिक करोगे तो यहाँ पर आपको लाइफ टीव का उफषन दिख रहा होगा सबसे उपर में फॉर्थ वाला तो आप live TV पे क्लिक करके आपो सभी डीश टीवी के चैनल को देख सकते हैं और यहां से आपको कोई भी अगर चैनल को प्ले करेंगे तो आप उस चैनल पे कोई भी वीडियो के चल रहा है तो आप अपने मुबाइल में असानी से देख सकते हों यहाँ पे आपको सारे Dish TV के चैनल देखने को मिल जाएगा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख भी रहे होंगे HD Max, Sony Max, Star Gold, India TBS तो इस तरह से दोस्तों आप Dish TV के सारे चैनल को आप अपने मुबाइल के MS Player में देख सके तो यह था दोस्तों कुछ MS Player के important और hidden features जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया तो आपको इस सभी features में से कौन सा features सबसे ज़्यादा अच्छा लगा यह comment box में जरूर बताना वैसे दोस्तों आपको MS Player में बहुत सारे features देखने को मिल जाते हैं लेकिन मैंने वो सभी features को इस वीडियो में include नहीं किया क्योंकि अगर वो सभी features को मैं अगर इस वीडियो में बताता तो यह वीडियो काफी ज़्यादा लंबा हो जाता तो यह थी दोस्तों आज की वीडियो मिलते हैं फिर next वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फाइंट एक लाइक वीडियो को ज़रूर देना